हेलो एवरीवन, तो कैसे हो आप सभी बच्चों? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज हम पढ़ेंगे NCERT/MATH में चैप्टर 8 पढ़ेंगे क्लास नाइन्थ का मेंसुरेशन एक्सरसाइज 9.1 है, क्वेश्चन नंबर 4 करेंगे। पहले क्वेश्चन को डीपली समझते हैं, क्वेश्चन में क्या गिवन है और क्या हमें फाइंड करना है, तभी समझ में आएगा। क्वेश्चन रीड करता हूँ, सुनना ध्यान से। The diagonal of a quadrilateral shaped field is 24 metre. कह रहे कि एक ना इस तरीके से क्वाड्रिलेटरल बना हुआ है, ठीक है, उसमें एक ऐसे डायगोनल गया है जिसकी 24 मीटर आपको दिया हुआ है वो डायगोनल। फिर कहता है and the perpendicular dropped on it from the remaining opposite vertex are 8 metre and 13 metre. अब कह रहा है कि दो इस पे परपेंडिकुलर ड्रॉप हुए हैं, मीन्स गिरे हैं। देखो एक यहाँ से गिरा है, ये रहा, ठीक है, ये इसको एच वन नाम दिया 13 मीटर, और एक यहाँ से एच टू नाम दिया 8 मीटर। फिगर को ध्यान से देखो, समझ में आएगा। दोबारा सुनो, ये ना एक क्वाड्रिलेटरल बना हुआ था बच्चों, जैसे बीच में एक डायगोनल आया तो ये दो ट्रायंगल में कन्वर्ट हो चुका है। अब देखो ए बी सी एक ट्रायंगल बन रहा है और ए डी सी एक ट्रायंगल बन रहा है। हमें निकालना है पूरे क्वाड्रिलेटरल का एरिया। तो जब निकल जाएगा एरिया, उसके लिए हमें करना क्या है, इसमें आपको पहले ट्रायंगल ए बी सी का एरिया निकालना होगा, फिर ट्रायंगल ए डी सी का एरिया निकालना होगा। दोनों के एरिया को प्लस कर देंगे, वही टोटल क्या बन जाएगा, क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी का एरिया। तो जो जो हमें गिवन है पहले लिखते हैं। यहाँ से मैं आंसर स्टार्ट करता हूँ, अब आप देखो ध्यान से। पहले हाइटें लिखो। एच वन हाइट बच्चों हमें दी है 13 मीटर और एच टू हाइट हमें दी है 8 मीटर, और एक हमें ए सी साइड, ए सी डायगोनल दिया हुआ है हमको कितना, 24 मीटर। अब यहाँ पे हमसे क्या फाइंड करने को बोला है, कह रहा है कि एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल, तो यहाँ लिखेंगे, पूरा लिख के दिखाना होता है। Area of quadrilateral A B C D equal, ध्यान से देखो अब एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल हम निकालेंगे तो area of triangle A B C, तो लिखो यहाँ पे area of triangle A B C plus area of triangle A D C, area of triangle A D C, ठीक है भाई। भाई क्वाड्रिलेटरल में दो ट्रायंगल बने हुए हैं, दोनों का हमने एरिया लिख दिया। वैल्यू पुट करूंगा, ध्यान से देखो। एरिया ऑफ ट्रायंगल बच्चों, एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला क्या होता है, one upon two base into height होता है। तो यहाँ पे लिखेंगे वन अपॉन टू। बच्चों देखो बेस हमारा क्या रहेगा यहाँ पे इस ट्रायंगल के लिए ए सी। भाई इस ट्रायंगल की अगर मैं बात करूंगा तो आप कहोगे सर ये नीचे वाली जो लाइन है ना ये इसका बेस है, तो ए सी बेस हो गया, और हाइट इसके लिए क्या हो जाएगी H one. One upon two multiply base into height, base मेरा ए सी है, हाइट मेरी एच वन है। ऐसी आगे की तरफ चलते हैं, प्लस वन अपॉन टू। अब मैं बात कर रहा हूँ ट्रायंगल ए डी सी की। ए डी सी ट्रायंगल को जैसे ही आप देख रहे हो, इसका भी क्या नाम है, बेस क्या है, ये देखो नीचे ये क्या है, बेस ही तो है ये, ये भी क्या है 24 मीटर है, मीन्स ए सी है। तो one upon two A C multiply, अब हाइट इसमें क्या हो जाएगी एच टू। अब इसे करने के ना दो तरीके कैलकुलेशन को ऊपर देखना, देखो या तो आप सीधा सीधी वैल्यू पुट कर दो आंसर आएगा, या देखो one upon two A C यहाँ पर भी है, one upon two A C यहाँ पर भी है, तो प्यारे बच्चों दोनों में से one upon two A C क्या आ गया कॉमन, अंदर बचा H one plus H two. आप चाहो तो सीधा यहाँ पे वैल्यू पुट करके इसको सोल्व करो, इसको सोल्व करो, जो भी डिजिट आएंगी दोनों को ऐड कर देना, ऐसे भी कर सकते हो। बट मैंने क्या करा, one upon two A C दोनों साइड था, दोनों को कॉमन, दोनों से कॉमन ले लिया, अंदर क्या बचेगा एच वन और एच टू, बस वैल्यू पुट करो। ए सी बच्चों आपके पास क्या है ट्वेंटी फोर, एच वन कितना है हमारे पास थर्टीन और एच टू कितना है eight. One upon two multiply twenty four, thirteen और एट कितना हो गया बताओ, थर्टीन और एट कितना होगा ट्वेंटी वन होगा। अब टू से ट्वेंटी फोर गए ट्वेल्व टाइम, तो बच्चों twelve multiply twenty one into कर लेते हैं फटाफट यहाँ पे, वन टू जा टू, वन वन जा वन, टू टू जा फोर, टू वन जा टू, टू फाइव टू, तो कितना आ गया टू फाइव टू। हमेशा जो एरिया, जब भी एरिया की बात करेगा वो स्क्वायर में आता है, ठीक है। तो यूनिट अपनी देखो मीटर में थी, तो एरिया बच्चों किस में हो जाएगा मीटर स्क्वायर में। ये जो पोर्शन मैंने ऊपर लिखा है आपको ये नीचे ही लिखना है, आपकी कॉपी में स्पेस होगा, ठीक है। तो कैसे निकालते हैं area of quadrilateral A B C D, area of triangle A B C plus area of triangle A D C, दो ट्रायंगल बने हुए, दोनों को हमने सोल्व किया, इस तरीके से आपका आंसर आ गया। I hope question number four आपको समझ में आया। अब नेक्स्ट वीडियो में बच्चों क्वेश्चन नंबर आपको फाइव कराऊंगा, कमेंट करके जरूर बताना, बहुत मज़ा आता है जब आप कमेंट करके बताते हो, लगता है कि हाँ भाई हम जो सिखा रहे हैं बच्चों को समझ में आ रहा है। नोट कीजिए।